10 अगस्त के Gurukulprep डेली पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। विश्व जैव ईंधन दिवस 10 अगस्त। विश्व जैव ईंधन दिवस हर साल 10 अगस्त को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य जीवाश्म ईंधन के बजाय वैकल्पिक ईंधन स्रोतों के उपयोग के बारे में मुद्दों को प्रकाश में लाना है। यह दिन जैव ईंधन क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार के प्रयासों को उजागर करने का भी प्रयास करता है। जैव ईंधन पर्यावरण के अनुकूल ईंधन हैं, जिन्हें कृषि अपशिष्ट, पेड़ों, फसलों या यहाँ तक कि घास जैसी जैविक सामग्रियों का उपयोग करके उत्पादित किया जा सकता है। विश्व जैव ईंधन दिवस एक अनूठा स्थान रखता है क्योंकि यह एक हज़ार आठ सौ बानवे में डीजल इंजन के विकास के पीछे mechanical engineer sir Rudolf Diesel की विरासत का जश्न मनाता है। अपडेट दो महत्वपूर्ण दिन। विश्व शेर दिवस 10 अगस्त। जंगल के राजा के जीवन का जश्न मनाने के लिए प्रतिवर्ष 10 अगस्त को विश्व शेर दिवस मनाया जाता है। बिग कैट रेस्क्यू दुनिया का सबसे बड़ा मान्यता प्राप्त शेर अभयारण्य ने 2013 में विश्व शेर दिवस की स्थापना की। यह डेरेक और बेवर्ली जॉबर्ट द्वारा सहस्थापित किया गया था, जो एक पति पत्नी टीम थी, जिसने शेरों की आबादी में गिरावट और उनके सामने लगातार खतरों पर ध्यान आकर्षित करने की आवश्यकता को पहचाना। आईयूसीएन द्वारा संकटापन्न प्रजातियों की लाल सूची के अनुसार शेरों को संवेदनशील प्रजाति के रूप में नामित किया गया है। और संख्या में दुनिया में केवल तीस हजार से एक लाख शेर बचे हैं। इसलिए शेरों की आबादी को बचाने और बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाने की सख्त जरूरत है। अपडेट तीन नियुक्ति। केंद्र ने किया वरिष्ठ नौकरशाहों का फेरबदल, अमित नेगी बने पीएम कार्यालय में अतिरिक्त सचिव। केंद्र द्वारा किए गए शीर्ष स्तर के फेरबदल के तहत वरिष्ठ आईएएस अधिकारी अमित सिंह नेगी को PMO में अतिरिक्त सचिव नियुक्त किया गया है। उत्तराखंड कैडर के 1999 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस अधिकारी नेगी वर्तमान में केंद्रीय वित्त मंत्रालय के तहत व्यय विभाग में संयुक्त सचिव हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे बैच के भारतीय राजस्व सेवा आयकर अधिकारी समीर अश्विन वकील को केंद्रीय कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय के तहत गंभीर धोखाधड़ी जांच कार्यालय एसएफआईओ में पाँच साल के कार्यकाल के लिए निदेशक नियुक्त किया गया है। अपडेट चार पुरस्कार। सरकार ने Rashtriya Vigyan Puraskar 2024 की घोषणा की। सरकार ने Rashtriya Vigyan Puraskar की घोषणा की है, जो भारत में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मानों में से एक है।
इसरो चंद्रयान तीन टीम को अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी में उनके योगदान के लिए विज्ञान टीम पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। भारतीय विज्ञान संस्थान के पूर्व निदेशक प्रोफेसर जी पद्मनाभन को जैविक विज्ञान में विज्ञान रत्न पुरस्कार के लिए चुना गया है। विज्ञान श्री पुरस्कार के लिए चुने गए लोगों में आनंद रामकृष्णन सी, उमेश वार्ष्णेय, भीम सिंह, आदिमूर्ति आदि, सैयद वाज अहमद नकवी, संजय बिहारी और राहुल मुखर्जी शामिल हैं। अपडेट पाँच, बैंकिंग। RBI ने टैक्स भुगतान के लिए यूपीआई की सीमा बढ़ाकर पाँच लाख रुपए प्रति लेन देन की। डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने और बड़े लेन देन को सुविधाजनक बनाने के उद्देश्य से भारतीय रिजर्व बैंक RBI ने यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई के माध्यम से कर भुगतान की ऊपरी सीमा को मौजूदा एक लाख रुपए से बढ़ाकर पाँच लाख रुपए प्रति लेन देन कर दिया। पहले एक लाख रुपए की सीमा तय की गई थी। बढ़ी हुई सीमा से करदाताओं को सुविधा प्रदान करने की उम्मीद है, विशेष रूप से उच्च मूल्य के लेन देन के लिए। यह निर्णय डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने और नकद लेन देन पर निर्भरता को कम करने के लिए RBI के चल रहे प्रयासों के हिस्से के रूप में आता है। अपडेट छह, विविध। विनेश फोगाट ने कुश्ती से संन्यास की घोषणा की। भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने Paris Olympics में एक कठिन अनुभव के बाद कुश्ती से संन्यास लेने की घोषणा की है, जिसमें उन्हें फाइनल में जगह बनाने के बाद टूर्नामेंट से अयोग्य घोषित कर दिया गया था। विनेश दूसरे वजन माप फाइनल के दिन के दौरान वजन में विफल रहीं और उन्हें टूर्नामेंट से अयोग्य घोषित कर दिया गया, जिससे उन्हें अपना सुनिश्चित पदक भी गंवाना पड़ा। उनतीस वर्षीय विनेश पहलवान कुश्ती में ओलंपिक फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनी थीं। भारत के लिए ओलंपिक पदक जीतने वाली एकमात्र अन्य महिला पहलवान साक्षी मलिक ने रियो 2016 में कांस्य पदक जीता था। अपडेट सात, रैंक और रिपोर्ट। भारत की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता एक दशक में एक सौ पैंसठ परसेंट बढ़ी। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि पिछले एक दशक में भारत की स्थापित अक्षय ऊर्जा क्षमता में एक सौ पैंसठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जो 2014 में छिहत्तर दशमलव तीन आठ गीगावाट जी डब्ल्यू से बढ़कर 2024 में दो सौ तीन दशमलव एक गीगावाट हो गई है। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय से संबंधित अनुदान मांगों पर राज्यसभा में एक चर्चा का जवाब देते हुए जोशी ने कहा कि भारत अब सौर और पवन ऊर्जा में महत्वपूर्ण प्रगति के साथ अक्षय ऊर्जा क्षमता में विश्व स्तर पर चौथे स्थान पर है।
उन्होंने कहा कि सौर ऊर्जा क्षमता मार्च 2014 में दो बयासी गीगावाट से नाटकीय रूप से बढ़कर जून 2024 तक पचासी दशमलव चार सात गीगावाट हो गई है, जो लगभग 30 गुना वृद्धि को दर्शाता है। अपडेट आठ, खेल। भारत की पुरुष हॉकी टीम ने Paris 2024 Olympics में कांस्य पदक जीता। भारतीय हॉकी टीम ने एक उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है, जिसे दोहराने में पांच दशक लग गए हैं। Paris 2024 Olympics में स्पेन के खिलाफ दो से एक से जीत के साथ भारत ने न केवल पुरुषों की हॉकी में कांस्य पदक हासिल किया, बल्कि उन्नीस सौ बहत्तर के बाद पहली बार back to back Olympic podium finish भी हासिल किया। यह ऐतिहासिक उपलब्धि तीन साल पहले टोक्यो में टीम की रोमांचक वापसी के बाद हुई है, जहां उन्होंने एक से तीन की कमी को पार करते हुए पाँच से चार से जीत हासिल की और तीसरे स्थान का दावा किया। लगातार Olympics में इस सफलता को दोहराना एक मील का पत्थर है, जो 1968 और 1972 के खेलों के बाद से नहीं देखा गया है। अपडेट नौ, खेल। Neeraj Chopra ने Paris 2024 Olympics में भाला फेंक में रजत पदक जीता। Neeraj Chopra ने एक बार फिर इतिहास की किताबों में अपना नाम दर्ज किया। दो Olympic पदक हासिल करने वाले केवल दूसरे भारतीय पुरुष एथलीट बन गए। भाला फेंक के फाइनल में भाग ले रहे नीरज ने नवासी पैंतालीस मीटर के शानदार थ्रो से रजत पदक जीता। इस आयोजन को विशेष रूप से पाकिस्तान के अरशद नदीम से कड़ी प्रतिस्पर्धा मिली, जो स्वर्ण पदक विजेता के रूप में उभरे। नदीम ने शानदार प्रदर्शन के साथ Olympic रिकॉर्ड तोड़ दिया, बानवे दशमलव नौ सात मीटर थ्रो दर्ज किया और फाइनल में अपना दबदबा स्थापित करने के लिए दो बार नब्बे मीटर का आंकड़ा पार किया। अपडेट दस, राज्य। Andhra Pradesh में स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने के लिए दो बच्चों की नीति रद्द। स्थानीय चुनाव लड़ने का अवसर नहीं देने के बाद Andhra Pradesh सरकार ने आखिरकार नेताओं को चुनाव लड़ने से दूर रखने वाली दो बच्चों की नीति को खत्म कर दिया है। मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू के तहत नवगठित आंध्र सरकार ने आंध्र प्रदेश नगर निगम अधिनियम और पंचायत राज अधिनियम में संशोधन करने के लिए एक प्रस्ताव को मंजूरी दी, जो दो से अधिक बच्चों वाले लोगों को स्थानीय और नागरिक निकाय चुनाव लड़ने से रोकता है। Andhra Pradesh, तमिलनाडु, केरल और तेलंगाना जैसे दक्षिणी राज्य चिंतित हैं कि उनके प्रभावी जनसंख्या नियंत्रण उपायों से उनकी लोकसभा सीटों में कमी आ सकती है।